इस वीडियो में बताने वाले हैं Post Matric Scholarship 2023-24 का फॉर्म आपको ऑनलाइन के माध्यम से कैसे भरना है। पूरा प्रक्रिया आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। क्या कि आपको पोस्ट मैट्रिक का जो फॉर्म था पिछले बार आपको भरा गया था, जिसका अंतिम तिथि खत्म हो गया था, इसको दोबारा से जो कि एक्सटेंड किया गया है, तो उसको फॉर्म को पोस्ट मैट्रिक का कैसे भरना है पूरा प्रक्रिया आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन से लेकर पूरा जो कि यूजर आईडी पासवर्ड आने के पूरा कंफर्म तक आपको डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है, डॉक्यूमेंट का क्या आपको नाम देना है, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, क्लिक करके आप आ जाइएगा। और यहाँ आने के बाद आपको लिखा गया है Post Matric Scholarship online 23-24, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे सारा बात आपको बताया गया है कि आपको जो कि पुनः तिथि निर्धारित किया गया है आपको 30 दिसंबर तक। यहाँ पे आपको 15 नवंबर से लेकर पुनः निर्धारित किया गया है 30 दिसंबर 2023 तक आपको इस प्रकार से नोटिस जारी किया गया है। पहले इसका डेट खत्म हो गया था, एक्सटेंड किया गया है। अप्लाई करने का क्या प्रोसीजर होगा, परिवार का जो कि सालाना आय होगा, जो भी छात्र छात्रा में भरेंगे उनका आय प्रमाण पत्र 3 लाख से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साथ में आपको आवेदक का जो कि विद्यार्थी का आधार कार्ड, बैंक खाता, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, चालू मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की आपको जरूरत पड़ेगा। आपको किस प्रकार से कौन से जो कि कोर्स के लिए, कॉलेज के लिए कितना पैसा आपको दिया जाता है, सारा चीज़ आपको इसमें लिखा गया है। और यहाँ पे देखिए जिस प्रकार से मेंशन किया गया है, यहाँ पे देखिए 15/11 से लेकर 30/12 तक आपको इस फॉर्म को भरना होगा। यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट लिंक जो दिया गया है अप्लाई करने के लिए बीसी ईबीसी के लिए क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट चाहिए, फी रिसिप्ट भी चाहिए, तो क्लिक here करके इसको डाउनलोड भी आप कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली ऑफिशियल साइट है, ऑफिशियल साइट पर मैं जाता हूँ और यहाँ पे क्लिक है लिखा गया, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे लिखा गया मुख्यमंत्री वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग बीसी ईबीसी योजना, तो यहाँ इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग बीसी ईबीसी, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे देखिए केवल जो कि बिहार राज्य के लिए होगा, जब आपका सरकारी या गैर सरकारी संस्था होगा तभी आपको अप्लाई करना होगा, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग। तो चलिए यहाँ पे सब कुछ ठीक है, ओके करता हूँ। और यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन और ऑलरेडी लॉगिन, तो हमको करना है नया वाला, तो मैं नया वाला पर क्लिक करता हूँ। आपको दोबारा से करना होगा, जैसे आपको ऑलरेडी आपने किया होगा 22-23 में, तो क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर सारा चीज़ मैंने ऑलरेडी बता दिया हुआ है पहले ही, एक बार आपको यहाँ पर भी पढ़ लेना है और नीचे में सारे बक्से में आपको टिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू बटन इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे चीज़ बताया गया है उसको ओके कर लेना है।
अब देखिए यहाँ पे अपना नाम भरिए, उसके बाद जो आपका फादर्स नेम होगा उसको भर लीजिए, माता जी का नाम अपना लिख लीजिए और डेट ऑफ बर्थ के तौर पर ईयर पर सेलेक्ट करके मंथ और आपको डे इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो आपको आधार कार्ड पर होगा उसी तरीका से जेंडर सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद अपना मैरिज स्टेटस कर लीजिएगा, उसके बाद कैटेगरी अपना कर लीजिएगा जो कैटेगरी होगा। उसके बाद एक ईमेल आईडी लिखकर सेंड ईमेल पर ओटीपी आपको क्लिक करना है। जो आपके मोबाइल पर देखिए ओटीपी भेज दिया गया, ओके कर लेना है। उस ओटीपी को यहाँ पे डालकर वेरीफाई ईमेल ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे आपको लिख लेना है, ओके कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको लिख लेना है, मोबाइल के गेट ओटीपी मोबाइल पर आपको क्लिक कर लेना है। मोबाइल पर ओटीपी चला गया, ओके कर लेना है। अब आपको देखिए यहाँ पे ओटीपी सही तरीका से फिलअप करिएगा। उसके बाद वेरीफाई मोबाइल ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। वेरीफाई सक्सेसफुल हो गया, ओके कर लेना है। अब आपको आधार का डिटेल्स डालना है, तो आधार कार्ड का नंबर, आधार कार्ड में जो ईयर होगा ईयर को डालिएगा। उसके बाद देखिए आधार कार्ड में जो आपका नाम होगा वो डाल लीजिएगा और वेरीफाई आधार नंबर लिखा गया इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा दिखा गया है वहाँ पे आपको लिख लेना है जब आधार वेरीफाई हो जाएगा तो, और नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अब आपको अकाउंट का डिटेल्स डालना है, जो ज्वाइंट अकाउंट आपका नहीं होना है। यहाँ पे आपको जो आईएफएससी कोड है, जब आपका बैंक खाते में आपको पैसा चाहिए लिख लीजिएगा तो आपको इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो बैंक अकाउंट है उस बैंक अकाउंट को आप एक बार यहाँ पे लिखिएगा, सेम टू सेम आपको यहाँ पे लिख कर लीजिएगा री में, और यहाँ पे नेक्स्ट बटन में इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपका जो कि है पूरा डिटेल्स देना है रजिस्ट्रेशन का, तो आवासीय प्रमाण पत्र देना है तो आर ओ इसमें सेलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद सेल्फ रहेगा आपको, और यहाँ पे देखिए जिस प्रकार से आपको आ जाएगा 2020 तक जो कि पुराना आप दे सकते हैं आवासीय। यहाँ पे जो होगा आपका साल इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा जब आपका आवासीय प्रमाण पत्र बना होगा। यहाँ पे मेरा जो कि 2023 का है, उसके बाद मैं उसका नंबर लिख लेता हूँ। यहाँ पे कब बना हुआ है उसका जो कि आपको पहले मंथ और उसके बाद आपको ईयर जिस प्रकार होगा आपका सेलेक्ट करिएगा। आय प्रमाण पत्र लिखा गया है, इसमें आर ओ कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको देखिए सेल्फ और फादर और मदर, तो हम आपको यही कहेंगे कभी भी आपको आय प्रमाण पत्र लगाए थे स्टूडेंट अपना ही लगाए, मजबूरी में जो कि अपने फादर माता का लगा सकता है, लेकिन ज़्यादा अच्छा होता है खुद ब खुद वाला अपना लगाए, सेल्फ वाला। उसके बाद आपको सेलेक्ट कर लेना है, नया वाला है मेरे पास। उसके बाद मैं नंबर यहाँ पे लिख लेता हूँ और उसके बाद देखिए कब ये बना हुआ है यहाँ पे इसको मैं लिख लेता हूँ, और यहाँ पे जो कितना का आय बना होगा उसमें जो कि बक्से में मैं आपको फिलअप कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र जिसका आर ओ सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको कब का देना है, मिनिमम 2020 का दे सकते हैं, मेरा 23 का है, मैं नंबर लिख लेता हूँ। कब जो जारी किया गया है उसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे लिखा है बिफोर रजिस्ट्रेशन, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मेरा हो जाएगा। एक बार जो कि ये डिटेल्स को देख लीजिएगा, काहे किसी डिटेल्स से आपको एक्सेप्ट और रिजेक्ट किया जाएगा। चलिए मेरा सब कुछ डाटा सही है, मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लिया हूँ। यहाँ पे लिखा गया है नेक्स्ट, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए दस्तावेज आपको अपलोड करना है, वो 400 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कहने के योग्य है, लेकिन आपको डेढ़ सौ के बी में ज़्यादा नहीं डालना है। तो इसमें आप रेसिडेंट अपलोड करिएगा, उसमें आपको इनकम और इसमें जो कि तीसरे नंबर पर आपको कास्ट, सारे जो कि आपको कर लीजिएगा। उसके बाद सेव बटन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा इस प्रकार से। अब आपको आईडी पासवर्ड आपके मोबाइल पर एट ए टाइम चला जाएगा, अगर नहीं जाता है दो तीन घंटे के बाद चला जाएगा, या आपको कभी भी आपको मोबाइल पर आईडी पासवर्ड चला जाएगा तो आप जो कि नेक्स्ट प्रोसीजर के लिए आप इसमें लॉगिन करके कर सकते हैं। चलिए मेरा तो आ चुका है। सबसे नीचे में आपको आना है, जो लिखा गया है इसमें कंटिन्यू टू सबमिट वाला, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब आपको आ जाना है वेबसाइट पर और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में लिखा गया है जैसे सेक्शन है स्टूडेंट वाले, इस पर आना है और register user and B C B C लिखा गया, इस पर क्लिक करना है। हम तो रजिस्ट्रेशन कर दिए, हमको लॉगिन करना है। चलिए ऑलरेडी रजिस्टर स्टूडेंट पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर हमको यूजर आईडी पासवर्ड मेरे मोबाइल पर आ चुका है। तो यूजर आईडी पासवर्ड कैप्चा डालकर यहाँ पर लॉगिन लिखा गया नीचे में, वो जो कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए आपको केवल नाम लिख लेना है और गेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। मोबाइल नंबर आपका चेंज नहीं होगा क्योंकि पहले ही आपको उसमें दे रखा है। तो आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करिएगा तो आपको मोबाइल पर ओटीपी चला जाएगा। अब आपको ओके कर लेना है, ओटीपी को वहाँ पे फिलअप कर लेना है और यहाँ पे वेरीफाई लिखा गया, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे नया एक पासवर्ड बना लेना है जो आपको एग्जाम्पल तौर पर इसमें दिया गया है, या आपके स्पेशल करेक्टर्स भी आपको होना चाहिए। आपको न्यू में वो डाल लीजिएगा, कंफर्म करके डाल लीजिएगा, आपको स्पेशल कैरेक्टर्स होना अनिवार्य है। अब आपको देखिए कैप्चा जो दिख रहा है इसमें नीचे में, कैप्चा को बक्से में फिलअप करके साइन इन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब लॉग आउट हो जाएगा ऑटोमेटिक। अब आपको किसी प्रकार से इसमें लॉगिन आपको हो जाना है। जैसा आप इसमें लॉगिन हो जाते हैं तो सबसे पहले आपको फोटो अपलोड कर लेना है, उस पर फोटो सेक्शन पर क्लिक कर लेना है। आपको चूज फाइल करके 200 गुना 230 पिक्सल और 50 के बी से कम का आपका होना चाहिए। चूज फाइल करके फोटो ला लीजिए और सेव फोटो पर आपको क्या करना है क्लिक, और यहाँ पर फोटो आपका अपलोड हो जाएगा और गो टू होम लिखा गया, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले अपडेट जो लिखा गया पर्सनल डिटेल्स, तो उसी पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, किस कैटेगरी से आप आते हैं, आपका जो कास्ट होगा कास्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। कास्ट सेलेक्ट करने के बाद अगर आपका इसमें सब कास्ट होता है तो आपको खुल के आएगा, अगर सब कास्ट नहीं होता है तो आपका सब कास्ट यहाँ पे खुल के नहीं आएगा। उसके बाद आपको अगर दिव्यांग विकलांग हो तो यस करिएगा, नहीं तो नो आप उसमें छोड़ दीजिएगा, उसमें छेड़छाड़ नहीं करिएगा। आपके फादर क्या करते हैं उस प्रकार आपको इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसमें फार्मर करता हूँ, रीजन आपको कौन सा हिंदू धर्म से जिस प्रकार से उसको सिलेक्ट करना है। अब आपको पूरा एड्रेस आपको दे देना है, अल्टरनेट एक मोबाइल नंबर चाहे तो दे सकते हैं, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, होम जो कि ब्लॉक आपको सेलेक्ट करना है, जैसे अपना गांव का नाम, पोस्ट ऑफिस, पंचायत, जिस प्रकार से होगा, एरिया, पिन कोड, सारा कुछ इसमें डाल लेना है। अगर आपको प्रेजेंट जैसे कॉरस्पॉन्डिंग और परमानेंट दोनों आपका सेम होता है तो इसमें देखिए एक आपको टिक करना है सेम एंड एबव, इस पर आपको क्लिक करेगा तो दोनों जो कि आपको डाटा सेम हो जाएगा जब कॉरस्पॉन्डिंग और परमानेंट। उसके बाद अपडेट पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको बैंक डिटेल्स लिखा गया, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे इस आदमी का देखिए डीबीटी लिंक नहीं है, इसीलिए यहाँ पे आपको बता रहा है आधार डीबीटी not available. तो भैया हम जो क्या करते हैं, इनका अकाउंट नंबर मैं दूसरा डाल देता हूँ जो इनका डीबीटी से लिंक होगा। यहाँ पर सारा जो कि मैं डाटा इसमें फिलअप कर लेता हूँ और फिलअप करने के बाद नीचे में लिखा गया आपको अपडेट, तो इस पर जो कि आपको डायरेक्टली क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको आ जाएगा पूरा डिटेल्स के साथ, जैसे आपका आवासीय आय और आपको जाति प्रमाण पत्र अपलोड किए हैं। तो इसमें देखिए कोई भी आपका डॉक्यूमेंट इसमें रिजेक्ट हुआ होगा तो बता देगा इसमें भी कि आपका रिजेक्ट हो गया है, तो दोबारा से जो कि आपको चूज फाइल करके भर लीजिएगा, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं है। मेरा सब कुछ सही है तो मैं यहाँ पे अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पर क्लिक कर लेता हूँ। अब आपको इंस्टीट्यूट का डिटेल्स देना है, जहाँ पे आपका इंस्टीट्यूट होगा वहाँ पे। तो यहाँ पे आपको देखिए फ्रेश और रिन्यूअल, तो मैं तो अप्लाई किया हूँ भैया फ्रेश के लिए, तो मैं फ्रेश वाले सेक्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद एकेडमिक का जो आपको इंस्टीट्यूट होगा आपको स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको इंस्टीट्यूट का ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, एकेडमिक जो आपका ईयर होगा ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है और इंस्टीट्यूट का जो कि आपको क्या नाम होगा वो आपको इसमें सेलेक्ट कर लेना है। जिस प्रकार से सेलेक्ट करिएगा उसी प्रकार से आपको कोर्स नेम आएगा। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब आपको इसमें डीएलएड आ जाएगा, काहे कि ये जो कि है आपको डीएलएड का ही पढ़ाई होता है। यहाँ पे पूरा उस प्रकार से इंस्टीट्यूट का डिटेल्स आ जाएगा, कितना फीस लगता है, गवर्नमेंट द्वारा कितना फीस लगता है, सारा कुछ। अब आपको स्टूडेंट का डिटेल्स आपको दे देना है। तो इनका जो कि कोर्स का जो सेशन है ना उसको आपको इसमें डलवा लेना है। जिस प्रकार से जैसे आपको दो साल का होगा तो 2022 से लेकर 24 तक, किसी का 23 से 24 होगा अपना डाल लीजिएगा। एडमिशन का जो डेट होगा डेट आपको इसमें डाल लेना है। एडमिशन जो कि आपको रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, एडमिशन नंबर होगा वो अपना डाल लीजिएगा। अगर आप सेकंड ईयर में पढ़ाई करते होंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर तो आपको आ ही गया होगा, जो होगा आप इसमें डाल लीजिएगा। उसके बाद आपका कॉलेज का जो रोल नंबर है, रोल नंबर जो कि आपको यहाँ पे भर लीजिएगा। रोल नंबर भरने के बाद आपको आ जाएगा प्रेजेंट ईयर, आप फर्स्ट ईयर में है या सेकंड ईयर में है, आपको उस प्रकार से सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आदमी सेकंड ईयर में है तो मैं सेकंड सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद डेट ऑफ एडमिशन, यानी कब एडमिशन ले तो उसको सिलेक्ट कर लेना है। क्लास का सेशन आपको जिस प्रकार से होगा तो यहाँ पे ट्वेल्थ कर रहा है तो ट्वेल्थ में कर लेता हूँ। उसके बाद रेगुलर, और आपको जिस प्रकार से डिस्टेंस का आता है तो कोर्स के अनुसार आएगा। यहाँ पे आपको रेगुलर आता है, रेगुलर सेलेक्ट करिए। वो जो कि कॉलेज में कितना आपको जो कि फी लगता है, क्या प्रकार होगा, सारा जो गवर्नमेंट में कितना लगता है, सारा चीज़ आपको इसमें दे रखा है। वहाँ पे कोई छेड़छाड़ नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा हॉस्टलर का जिस प्रकार डिटेल, तो अगर हॉस्टल में है तो यस करिए, अगर नहीं है तो नो करिए। तो यहाँ पे मैं नो करता हूँ, मैं हॉस्टलर में नहीं रहता हूँ। उसके बाद इसमें जिस पर क्वालिफाई का जो कि ईयर है, कब जो कि आप इसमें क्वालिफाई किए थे, अगर क्वालिफाई है तो यहाँ पे फर्स्ट ईयर तो भैया हमने क्वालिफाई है तो यहाँ पे मैं यस कर देता हूँ। इस प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे जो कि हॉस्टलर का जो कि कैटेगरी आपको किस प्रकार से हाउस होल्ड, तो यहाँ पे आपको कहा जाता है पुअरेस्ट और अदर, तो भैया पूरा गरीबी रेखा से आते हैं तो यहाँ पे पुअरेस्ट आप भी कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रीवियस जिस प्रकार से आपका कोर्स होगा उसको करना है। सबसे पहले ग्रुप आपको सिलेक्ट करना है, किस ग्रुप से आप पढ़ाई किए होंगे। तो आपको टेंथ का जो कि आपको ट्वेल्थ इलेवेंथ का दिख रहा है, जो आपको ग्रुप डी से आता है, तो ग्रुप डी मैं करता हूं। जो सेशन होगा अपना इसमें कॉलेज का कोर्स वाइज, तो इसमें आपको आएगा केवल ट्वेल्थ से रिलेटेड जो कोर्स होगा, तो मैं ट्वेल्थ से रिलेटेड यहाँ पे आ जाता है, तो यहाँ पे आपको सेकेंडरी में कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी और बोर्ड का नाम लिख लेना है, तो यहाँ पे बी एस बी में पटना लिख लेता हूँ। ये आपको फ्रॉम और टू में लिख लेना है कि आपको कब से कब का सेशन था, तो भाई दो हज़ार इक्कीस नंबर बाईस का ही था, जिस प्रकार किसी का बाईस से चौबीस का होता है, दो साल का दो साल का अंतराल में ले लेना है। कोर्स जो कि कंप्लीट किए हैं, तो भैया हम तो इसमें हैं इलेवेंथ पास कर गए हैं, ट्वेल्थ में है, तो ट्वेल्थ तो कंप्लीट है, लेकिन आपको परसेंटेज यहाँ पे लिखना है, तो इलेवेंथ का तो परसेंटेज आपको पता नहीं होगा, तो अपने मर्जी से जो होगा आपको इसमें लिख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको नीचे में जो टिक बॉक्स दिया गया है तीन, आपको टिक बॉक्स पर आपको केवल टिक कर लेना है और नीचे में आकर डायरेक्टली लिखा गया आपको नेक्स्ट बटन, तो यहाँ पर राइट साइड में इस पर आपको क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट बटन जैसे क्लिक करते हैं तो सारे बॉक्सों को आपको इसमें टिक कर लेना है और टिक करने के बाद देख सकते हैं सारा कुछ करने के बाद आपको मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी आपको इसमें डालकर ओटीपी वेरीफाई पर क्लिक कर लेना है। ईमेल आईडी सेक्शन पर आकर जनरेट ईमेल ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल पर ओटीपी यहाँ पे भेज दिया गया, ओके बटन में इस पर आपको क्लिक कर लेना है। ओटीपी जो किस बॉक्स में फिलअप करके ईमेल ओटीपी वेरीफाई पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन में इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद देखिए जिस प्रकार से डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड करना है, तो हमने प्रीवियस जो पढ़ाई किया था तो इसमें हमने टेंथ का डाला था, तो मेरा टेंथ का डिटेल्स डालेगा। आप जिस प्रकार से होगा डाल लीजिएगा, सर्टिफिकेट का नंबर, कब आपका सर्टिफिकेट इशू किया होगा उस प्रकार से डाल लेना है। पासिंग ईयर का मार्कशीट होगा तो भैया टेंथ का मार्कशीट उसमें भी और इसमें भी डाल लीजिएगा, ट्वेल्थ का भरा होगा। सेम टू सेम डॉक्यूमेंट आप इसमें डाल सकते हैं। सर्टिफिकेट का नंबर, कब इशू किया गया सारा चीज। अब आपको आता है बोनाफाइड का, तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको कॉलेज से जो दिया जाता है उसको चूज फाइल करके आपको ला लेना है, लेकिन सर्टिफिकेट का नंबर के जगह आपको जीरो जीरो नहीं लिखना है, काहे कि हम इसमें जीरो जीरो लिखे हुए हैं, लेकिन हमने कॉलेज से बात किया तो वहाँ पे आपको रोल नंबर आपको लिख लेना है, जो आपका स्कूल का रोल नंबर होगा। और सर्टिफिकेट आपको कब इशू किया गया, इशू डेट आपको वहाँ पर डाल लेना है। जो आपको थर्ड पार्टी का चलता है ना सैंपल में, उसमें सर्टिफिकेट का डिटेल्स नहीं होता है, तब कैलेंडर के अनुसार कोई अपने मन के मुताबिक सर्टिफिकेट इशू अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, काहे कि कॉलेज वाले को नहीं पता है। उसके बाद आपको नीचे में आ जाना है और यहाँ पर सबमिट बटन में फाइनल वाला इस पर आपको क्लिक करके सबमिट आपको इसी प्रकार कर लेना है।
यह जब आपका फॉर्म फिलअप हो जाता है तो जिस भी कॉलेज में आपका पढ़ाई है वहाँ पे ले जाकर इसको सबमिट भी करना पड़ता है। जैसे आप जब आवेदन किए तो पूरा जो कि इसका प्रिंट निकाले हुए हैं इसको भी देना है, साथ में जाति आवासीय आय, प्रीवियस जो आप पास किए हुए हैं उसका सर्टिफिकेट, बोनाफाइड जो आपको स्कूल द्वारा दिया गया था उसको भी फोटोकॉपी करके वहाँ पे जमा भी करना होता है, और फी रिसिप्ट या और भी अलग तरीके का डॉक्यूमेंट आपने इसमें डाला होगा।
सारा जो डॉक्यूमेंट आपको कॉलेज में जमा करना होगा। उनके द्वारा जो कि आईडी पासवर्ड को लॉगिन करके कॉलेज वाला वेरीफाई किया जाता है, उसके बाद ही आपके खाते में पैसा जो कि डीबीटी के माध्यम से आता है। जो अकाउंट आपको आधार कार्ड से लिंक होगा तभी आपको खाते में दिया जाएगा। तो इस प्रकार से सारा जानकारी हमने दे दिया। और अभी भी इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरीके का प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं हूं Raj Sharma, फिर मिलता हूं नए नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।